हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। तो मैं फिर से एक और नया रिएक्शन वीडियो लेकर आई हूँ अंशु और सपना के ऊपर, जो कि बहुत कुछ खास अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करनी है और आप लोगों में से कुछ लोग जानना भी चाहते थे अंशु की शादी। जी हाँ, मैं आज अंशु की शादी को लेकर, अंशु सपना के रिश्ते को लेकर, अंशु का उसके माँ बाप के साथ उसके रिश्ते को लेकर, या मैं बहुत सारी आज की वीडियो में बात करने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच करिएगा और जो भी मेरे चैनल पर न्यू है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो देरी ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि कल सपना दो से ढाई सौ किलोमीटर की दूरी तय करके अपने छोटे से बच्चों के साथ एक बहुत उम्मीद और एक आस लेकर सपना के घर, वो सॉरी अंशु के घर पहुंची थी। घर नहीं, घर उसको नहीं मिलने दिया गया। घर से बाहर जिस तरह से बाहर रोड पर देखा होगा, एक रोड था रास्ता, वहाँ पर जाके दोनों ननद भाभी का मिलाप हुआ। ऐसे वो दृश्य था ना, ऐसे था जैसे कि किसी गाय को बछड़े से दूर कर दिया गया हो। और हम हमेशा देखते थे कि सपना रोती थी और अंशु स्ट्रॉन्ग बनती थी। अंशु संभाल संभालती थी, नहीं भाभी सब ठीक हो जाएगा, कोई बात नहीं भाभी, हम सब कुछ कर लेंगे, सब ठीक। मतलब हमने देखा कि हमेशा अंशु ना अब बहुत जल्दी यार इतना कुछ उसने फेस किया है तो वो बहुत जल्दी ना सारी चीज़ों को समझने लगी है। सारा उसमें ना इतनी समझदारी है कि शायद बोलूँ कि उस बच्ची के बराबर समझदारी अभी अंशु के माँ बाप में भी नहीं है, सपना के सास ससुर में भी नहीं है, जितना समझदारी आज अंशु में है और उसमें है सपना के संस्कार। हमने देखा कि काफ़ी हद तक वो टूट गई है और सपना भी कहती हुई नज़र आई थी कि तूने अपनी क्या हालत बना ली है। सपना का दर्द शा चलो सपना का दर्द तो छोड़ो यार, अंशु का दर्द उसके माँ बाप ही नहीं समझ रहे तो यार दुनिया में कौन समझेगा। क्या सिर्फ माँ बाप का फ़र्ज़ होता है कि बच्चे पैदा करना, बेटियाँ पैदा करना और शादी करके विदा कर देना, बस इतना ही होता है? बस यही एक बेटी इसीलिए होती है क्या? बस यही माँ बाप का फ़र्ज़ होता है क्या? बेटी क्या चाहती है, बेटी की खुशी क्या है, बेटी किस तरह से जी रही है, शायद नहीं दिख रहा। अंशु का दर्द ना, जब अंशु का पहला वीडियो आया था ना तो पूरी पब्लिक ने उसका दर्द देख लिया था कि वो बच्ची कितना अंदर से ख़त्म हो चुकी है, लेकिन शायद और किसी को उसके पेरेंट्स को नज़र नहीं आ रहा।
क्यों उसकी लाइफ बर्बाद कर रहे हैं, क्यों उसकी खुशियाँ छीनना चाहते हैं? अब बात यहाँ पे सवाल उठता है कि आपने देखा होगा कल सपना ने बोला था कि अंशु की शादी हो जाएगी तो आप वहाँ से क्या रोक लेंगे अंशु को? अभी तो आप रोक सकते हैं। सपना उनके सामने बहुत गिड़गिड़ाई, बहुत मिन्नतें की, लेकिन सपना को एक भी नहीं चली, एक भी नहीं चली। सपना ने अपने लास्ट वीडियो में जाते हुए बोला कि मैं नफ़रत करती हूँ आप सबसे, और सपना ने एक चैलेंज भी दिया कि अगर आप रोक सकते हैं तो रोक के दिखा देना शादी के बाद अंशु को मुझसे मिलने के लिए। आप भले ही आपने जन्म दे दिया हो, लेकिन उसके दिल में सिर्फ सिर्फ मैं बसती हूँ। आप उसको मिलने से रोक सकते हैं, बात ना करने से रोक सकते हैं, लेकिन हम एक दूसरे के दिल में इस कदर बसे हुए हैं कि आप चाहकर भी नहीं निकाल सकते। रोक लीजिए, टाइम टाइम की बात है, वक्त सबका आता है, कर्मा सबका आता है, और एक वक्त ऐसा आएगा जब आपकी नहीं चलेगी। अंशु खुद बड़ी हो जाएगी और वो अपने इतना फैसले खुद लेने लगेगी। यहाँ पर शादी की बात आती है कि अंशु की क्या शादी होने वाली है। आ, मेरे पास भी एक कमेंट से ऐसा आया था, दीदी अंशु की, तो देखिए अंशु की शादी नहीं होने वाली अभी, ऐसा मेरे पास ऐसा कोई ख़बर नहीं आया है। अगर आएगा तो मैं सबसे पहले अपडेट्स आपको दूंगी। सिर्फ सपना ने अंशु के बारे में बात की थी अपनी वीडियो में कि अगर उसकी कल को शादी हो जाएगी। देखिए सपना एक वक्त ऐसा था कि सपना को अपने माँ बाप, अपनी माँ, अपने भाई, अपना दोस्त, मतलब सबसे मिलने के लिए ना उसे घर वालों की परमिशन की ज़रूरत पड़ती थी। उस घर में सपना के ससुराल में परमिशन नहीं थी कि उसकी माँ भी उससे मिलने आ सके। आपने देखा होगा कितना कुछ पहले हुआ था, बहुत कुछ, तो वो सारी चीज़ें मैं फिर से यहाँ पर रिपीट नहीं करूँगी। तो सपना को उसकी माँ उसके घर आ सके ये तक इजाज़त नहीं थी, लेकिन आज परिस्थिति जैसे भी हो, हालात जैसे भी हो, लेकिन आज सपना घर से बाहर निकलने लगी और वो अपने माँ बाप, अपने भाइयों को अपने पास बुला सकती है। इससे भी कुछ लोगों को दिक्कत है, हर चीज़ में दिक्कत है, हर चीज़ में दिक्कत है। जो लोग यहाँ पे सपना को नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं, अब इतने पर भी आप लोगों को समझ नहीं आता तो उसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकती। इतने छोटे छोटे बच्चों के साथ, बच्चों के साथ सपना बहुत उम्मीद आस लेकर अंशु से मिलने गई थी, सिर्फ एक दिन की रिक्वेस्ट करने के लिए, सिर्फ एक दिन भेज दीजिए। वहाँ पर अंशु के सामने सपना ना बहुत स्ट्रॉन्ग बन गई, बहुत स्ट्रॉन्ग बन गई कि उसके आंसू पोंछ कर उसको दिलासा दे रही थी कि नहीं चुप हो जा, लेकिन शायद वो बच्ची ना, वो अंशु अपने आप को नहीं संभाल पाई। पता नहीं माँ बाप को दर्द नहीं दिख रहा उसका।
यार कुछ दिनों बाद वो आ, कुछ सालों बाद शादी लायक हो जाएगी, उसकी शादी हो जाएगी, विदा होकर चले जाएगी। तो ये सपना ने चैलेंज दिया था कि आप तब रोक कर दिखा देना। सपना ने ये भी बोला था अरे मैं तो ये चाहती हूँ आप लोग उसको समझो, उसको प्यार दो, इतना प्यार दो, इतना प्यार दो कि वो आ, अपने दिल से मेरे को भूल जाए, मुझे अपने दिल से निकाल दे, इतना प्यार दो। प्यार दो तो सही, सिर्फ जन्म देने से माँ बाप नहीं बन जाते, माँ बाप होने लायक कुछ करो तो सही, जन्म भले ही दिया हो। लेकिन अंशु सच में सपना ने बहुत बड़ी बात बोल दी एक कि अगर तुम उसके दिल में अपने लिए जगह बना पाते तो अंशु आज तुम्हारे साथ रहने के लिए रोती, तुम्हारे साथ खुश रहती। अगर वो सास ससुर अंशु के दिल में अपने लिए जगह बनाए होते तो आज अंशु वहाँ जाने के लिए रोई होती, लेकिन अंशु मेरे लिए रो रही है। ये बहुत अपने आप में बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात। और ऐसा नहीं है कि सपना के सास ससुर या या फिर अंशु के फैमिली वाले सपना के ख़िलाफ़ कुछ भड़ते नहीं होंगे, भड़काते नहीं होंगे, बिल्कुल। लेकिन वो है कि मतलब ननद भाभी के रिश्ते के लिए कोई भी शब्द यार बहुत छोटा है, बहुत छोटा। कल इस तरह से उनको मिलता हुआ देख के बहुत बुरा लगा। जिस तरह से सपना ने पिछले कुछ वीडियोस में बताया था कि किस तरह से अंशु के पापा चैनल लेना चाहते थे, कैसे कैसे क्या क्या सपना के बारे में उल्टी सीधी बातें भी बोली थी, लेकिन सपना सारी चीज़ें भुलाकर सिर्फ एक उम्मीद लेकर, एक आस लेकर गई थी, शायद एक नए रिश्ते की शुरुआत करने गई थी। अगर वो लोग अंश सपना को समझते, कम से कम एक दिन के लिए भी अंशु को भेज देते तो सपना उनका जीवन भर एहसानमंद हो रहती और शायद उधर से कुछ रिश्ते संबंध जो है थोड़ा बहुत सुधर भी जाते। सपना के लिए इतना कुछ बोला गया उसके हस्बैंड के जाने के बाद भी, लेकिन फिर भी सपना वहाँ गई, उस गांव में गई, इतना दूर बच्चों के साथ, उसका तबीयत ख़राब, उसे देख सकते थे कि वो कितना दर्द में है, किस तरह से टूट चुकी है, किस तरह से रो रही थी। लेकिन बोलते हैं ना, आप लोगों में से कुछ लोग कमेंट्स कर रहे थे कि ओगी को बचा लीजिए, जो चला गया वो चला गया, ओगी को बचा लीजिए। तो ये बात से आप लोगों की से मैं सहमत हूँ। जब से सपना और अंशु उस घर से आए हैं, पैंतालीस पचास दिन हो गए लगभग, तब से उसने, ओगी ने, जैरी ने खाना नहीं खाया, जैगी जैरी ने खाना छोड़ दिया था, जिस वजह से वो आज इस दुनिया में नहीं रहा।
लेकिन काफ़ी लोग ऑगी के लिए चिंतित हैं क्योंकि वो जेरी को भी, बच्चों को, परिवार को मिस करता ही था, लेकिन अब वो जेरी को भी मिस करने लगा है। कुछ लोग कमेंट्स कर रहे हैं कि सपना को उसे अपने साथ लाना चाहिए तो सपना इसमें कुछ भी नहीं कर सकती। अगर वो लोग इजाज़त देंगे तो मैं इतना जानती हूँ कि सपना सबको लाने के लिए तैयार है, अंशु को भी, ऑगी को भी, सबको रखने के लिए तैयार है, बट सपना मजबूर है, कुछ नहीं कर सकती। और जेरी के लिए ये सारी मतलब ये समय ना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि डर लगने लगा है अब जेरी के जाने के बाद। ऑगी का भी डर लगने लगा है कि पता नहीं कैसे क्या होगा, क्योंकि उसकी हालत भी ठीक नहीं, वो भी हमने देखा था ब्लॉग में, वीडियो में कि बहुत ही उदास और इधर उधर गिरता पड़ता हुआ नज़र आ रहा था। यार बेजुबानों को भी दर्द होता है, उनको भी तकलीफ़ होती है, बस कुछ कह नहीं पाते। जैसे कि फ़िलहाल मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह पा रही हूँ यार, बहुत कुछ कहना चाहती हूँ, लेकिन कभी-कभी ना बहुत ज़्यादा अंदर से समझ सकते हैं आप लोग। फ़िलहाल आप लोगों का इस वीडियो पर क्या कहना, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलती हूँ ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।